जिस बिहार में लोग नौकरी के लिए दर दर भटकते हैं, अब उसी बिहार में लोगों को जबरदस्ती नौकरी दी जा रही है। अब आप सोचेंगे कि आखिर सरकार को हुआ क्या है, तो बता दें कि ये अलग किस्म की सरकार है जो त्योहार के मौके देखकर लोगों को नौकरी पर रखती है और अच्छा खासा मुनाफा लोगों की भावनाओं के साथ खेल कर कमाती है। खबर कटिहार से है, जहां रमजान के महीने में अच्छा कमाई मिलने की उम्मीद में सालों से भीख मांगने के काम से जुड़े लोग अब भाड़े पर भिखारी लाकर उससे भीख मंगवाने का रैकेट चला रहे हैं। दिव्यांग लोगों को घर से उठाकर कभी किडनैप करके भीख मांगने के लिए ले जाया जाता है, उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है और फिर सड़क पर भीख मांगने के लिए उतार दिया जा रहा है। और अब मामला सामने आने के बाद पुलिस इस मामले में कार्रवाई करने की बात कह रही है, लेकिन हम आपको भाड़े पर भिखारी के नेटवर्क के पूरे खेल के बारे में बताएंगे। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Junction और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। बिहार में रोजगार की कमी तो है, लेकिन इसका मतलब अब ये तो नहीं कि रोजगार के नाम पर लोगों से भीख मंगवाया जाएगा। और अगर ऐसा किया जा रहा है तो पुलिस को कैसे इन सारे रैकेट्स के बारे में जानकारी नहीं मिलती। बिहार के कटिहार से भाड़े पर भिखारी का नेटवर्क की कहानी जो निकलकर सामने आई है वो जरा फिल्मी है। अब तक दिव्यांगों से या बच्चों से जबरदस्ती भीख मंगवाकर उस पैसे से ऐश मौज करते हुए आपने फिल्मों में देखी होगी, लेकिन अब ऐसा बिहार में हो रहा है। कटिहार से एक ऐसा चौंकाने वाला मामला सामने आया है जहां मनिहारी से पिछले डेढ़ महीने से दिव्यांग गुलशन लापता थे। घर के लोगों की माने तो इस मामले में उन लोगों ने मनिहारी थाना को सूचना भी दिया था, मगर अचानक से उसके परिवार वालों को ये जानकारी मिलती है कि उनका बेटा व्हील चेयर में बैठकर कटिहार के सड़कों पर भीख मांग रहा है। अब सोचिए जरा उस परिवार पर क्या बीती होगी जो परिवार अपने बेटे को कभी किसी कार्यालय में बैठ नौकरी करने का सपना देखता होगा, लेकिन उनका बेटा सड़क पर व्हील चेयर पर भीख मांगते हुए नजर आता है। पहले ऐसा लोगों को लगता था कि सिर्फ मुंबई में भिखारियों का सबसे बड़ा नेटवर्क काम करता है, लेकिन अब ये सिर्फ मुंबई और दिल्ली जैसे बड़े शहरों तक ही सीमित नहीं रह गया है, बल्कि बिहार में भी इस नेटवर्क के द्वारा बड़ा धंधा किया जा रहा है, जिसमें हजारों की संख्या में दिव्यांग बच्चे और बुजुर्ग लोगों को शामिल किया जा रहा है और फिर उन्हें भीख मांगने की ट्रेनिंग देकर उनसे भीख मंगवाया जा रहा है। मामला बिहार के सीमांचल से सामने आया है, जहां रमजान के मौके पर भाड़े के भिखारियों का नेटवर्क खड़ा किया जा रहा है और उनसे भीख मंगवाकर भारी कमाई की जा रही है और उससे हुई कमाई को भिखारी माफियाओं तक पहुंचा रहे हैं। बता दें, दिव्यांग लोगों को किडनैप किया जाता है, उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है। अभी रमजान के मौके पर दिव्यांगों को मस्जिद के सामने जबरदस्ती बिठाकर भीख मंगवाया जाता है, जिसका खुलासा तब हुआ जब कटिहार के मनिहारी से करीब डेढ़ महीने पहले एक दिव्यांग बच्चा गुलशन अचानक से गायब हो गया था। परिजनों ने उसकी काफी खोजबीन की, लेकिन उसका कहीं कुछ पता नहीं चल पाया, जिसकी सूचना मनिहारी थाने को भी दे, दे दी गई थी। लेकिन अचानक परिवार को पता चला कि उनका बच्चा कटिहार में सड़कों पर भीख मांग रहा है, जिसके बाद परिवार गुलशन के पास कटिहार पहुंचता है। तब जाकर उसने जो सच बताया वो काफी चौंकाने वाला है। गुलशन के मुताबिक उसे मनिहारी से बहला फुसला कर एक व्यक्ति भीख मांगने को मजबूर किया था और वो खुद भी काफी, यानी कि जो व्यक्ति गुलशन को भीख मंगवाने के लिए मजबूर किया था वो व्यक्ति भी काफी सालों से भिखारियों से नेटवर्क से जुड़ा हुआ है और लोगों को ट्रेनिंग देकर भीख मंगवाता है और फिर हर रोज भीख मंगाकर हजार से पंद्रह सौ रुपए तक लाने को कहता है, जिसे जमा कर बड़ा हिस्सा सिंडिकेट के लोग ले लेते हैं। गुलशन ने ये भी खुलासा किया है कि इसमें बहुत से लोग शामिल हैं और जो बच्चे भीख मंगवाने के लिए बंधक बनाकर लाए जा रहे हैं उनसे ये काम करवाया जा रहा है। गुलशन ने कहा है कि इस नेटवर्क में ज्यादा बच्चे नाबालिग होते हैं और इसे पूरे, इस पूरे भिखारियों के नेटवर्क के पीछे बड़े-बड़े लोगों का हाथ शामिल है, जो कि पैसे रुपए का हिसाब रखते हैं। ऐसे में अब ये बड़ा खुलासा होने के बाद मनिहारी डीएसपी और पुलिस प्रशासन ने आगे कार्रवाई की आ, मांग जो लोगों ने की है उस पर ये जताया है कि आगे वो इस पूरे मामले की जांच करेंगे और आगे कार्रवाई करके जो भी लोग इसमें शामिल होंगे उन पर आ, कड़ी कार्रवाई की जाएगी। अब ऐसे में अब आगे जो भी जानकारी आती है वो भी हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाजत और बाकी अपडेट के लिए देखते रहे Janta Junction. धन्यवाद।